हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Vodafone Idea के स्टॉक के ऊपर, क्योंकि दोस्तों कल के दिन स्टॉक में लगभग 2% की गिरावट थी और आज वो गिरावट को शेयर कंपनसेट करता हुआ देखने को मिला है। नौ रुपए शेयर होता हुआ देखने को मिल रहा है। क्या अब दोस्तों स्टॉक में बड़ी तेजी होगी? क्योंकि दोस्तों कल एक ऐतिहासिक दिन रहने वाला है, क्योंकि कल दोस्तों स्टॉक के रिजल्ट आउट होने वाले हैं। अगर रिजल्ट्स में लॉस कम होता है कंपनी का तो डेफिनेटली ये शेयर आपको दस रुपए के ऊपर बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, लेकिन अगर रिजल्ट खराब आते तो फिर से आठ रुपए के भी लेवल स्टॉक आपको दिखा सकता है। इसलिए कल का दिन स्टॉक होल्डर्स के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब क्या दस रुपए का लेवल आता हुआ देखने को मिलेगा और क्या होंगे 22 जुलाई के टारगेट, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स अगर हम बात कर ले तो आप देख सकते हैं एक दिन पहले ही खबर निकल कर आई है, Vodafone Idea needs to close fund raise soon to upgrade four G users. तो फोर जी यूजर्स को अपग्रेड करने के लिए फाइव जी में, इसलिए Vodafone Idea जल्द से जल्द फंड रेज क्लोज करता हुआ देखने को मिलेगा। एंड आप देख सकते हैं 22 जुलाई यानी कल के दिन दोस्तों कंपनी की बोर्ड मीटिंग है और उसमें कंपनी आपको financial results of Q one twenty two twenty three के कंपनी अनाउंस करने वाली है। एंड आप देख सकते हैं एक और कंज्यूमर रिलेटेड खबर निकल कर आई है कि Vodafone Idea Disney Hotstar all prepaid plan listed. तो इससे रिलेटेड आप देख सकते हैं सारी खबरें मैंने आपको बता दी है। अब अगर मार्केट्स की बात करें तो आज Vodafone Idea के शेयर ने लगभग 2.27% की तेजी करी है। जी हाँ दोस्तों, कल के दिन अनएक्सपेक्टेडली स्टॉक ने गिरावट करी, मार्केट अच्छे मूड और माहौल के साथ ट्रेड कर रहे थे, लेकिन उसके बावजूद Vodafone Idea का शेयर गिरता हुआ देखने को मिला। लेकिन आज के दिन अच्छी खासी तेजी में शेयर ट्रेड करता हुआ देखने को मिला है। एक समय पर लगभग 3% से ज्यादा का उछाल स्टॉक में आता हुआ देखने को मिला, बट डेफिनेटली क्लोजिंग नौ रुपए पर आती हुई देखने को मिली है स्टॉक की। हाई की अगर बात करें तो नौ रुपये पंद्रह पैसे का हाई था स्टॉक का, क्लो था आठ रुपये अस्सी पैसे। तो आप देख सकते हैं छोटा मोटा कामकाज, लेकिन काफी अच्छा कामकाज स्टॉक में होता हुआ देखने को मिला। 45 पैसे की रेंज में शेयर ट्रेड करता हुआ देखने को मिला। लेकिन ये बात पॉजिटिव है कि एक बार भी स्टॉक आपको नेगेटिव ट्रेजेक्टरी में नहीं जाता हुआ देखने को मिला। स्टॉक का लो काफी अच्छा है आज के दिन हिसाब से देखा जाए तो। और आज की जो तेजी आई है उसको लीड कौन कर रहा था? लीड कर रहा था दोस्तों निफ्टी का मिड कैप इंडेक्स। निफ्टी के मिड कैप इंडेक्स में 394 पॉइंट्स का उछाल था। जी हाँ दोस्तों, और कल के दिन मात्र तिरपन पॉइंट्स ऊपर निफ्टी का आपको मिड कैप इंडेक्स बढ़ता हुआ देखने को मिला। तो सारा का सारा जो खेल है वो निफ्टी मिड कैप इंडेक्स का है। अगर निफ्टी मिड कैप इंडेक्स बढ़ता है, अगर आप कहते हैं कि बाकी के टेलीकॉम स्टॉक्स बढ़ते हैं तो ही Vodafone Idea का स्टॉक बढ़ता है। आज आपने नोटिस किया होगा भारती एयरटेल का स्टॉक भी अच्छी खासी तेजी में क्लोज हुआ है, Vodafone Idea अच्छी खासी तेजी में क्लोज हुआ है, टीटीएमएल अच्छी खासी तेजी में क्लोज हुआ है। ये सारे टेलीकॉम स्टॉक्स बढ़ते हुए देखने को मिले। तो सारा अगर अपन बात करें तो सारा खेल जो है वो मिड कैप इंडेक्स पर टिका हुआ है Vodafone Idea के केस के अंदर।
एंड आप देख सकते हैं एक्टिव बाय VOLUME में शेयर आज तीसरे पायदान पर रहता हुआ देखने को मिला है। 76.73 मिलियन की VOLUME दोस्तों स्टॉक में आती हुई देखने को मिली है। लगातार VOLUME का जो नंबर है वो इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है स्टॉक के अंदर। एंड आप देख सकते हैं स्टॉक एकदम अगर देखा जाए तो मिड रेंज में क्लोज होता हुआ देखने को मिला है। और अब कल के दिन नौ रुपये पंद्रह पैसे स्टॉक के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस आने वाला है। एंड हाइयर साइड पर जो फिफ्टी टू वीक हाई है वो स्टॉक का लगभग सोलह रुपये अस्सी पैसे। तो थोड़ा बहुत गिर भी अगर जाता है यहाँ से स्टॉक तो डेफिनेटली खरीदारी का जरूर मूड बनाना चाहिए स्टॉक के अंदर, क्योंकि डेफिनेटली अगर अपन बात करें भारती एयरटेल की, रिलायंस की, ये सभी शेयर बीस बीस परसेंट तीस तीस परसेंट करेक्टेड है। Vodafone Idea fifty five percent corrected है। तो यहाँ से अपसाइड के काफ़ी सारे चांसेस है, खोने को काफ़ी कम है स्टॉक में और पाने को काफ़ी ज़्यादा है। अब अगर बात कर रहे हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स की, तो फाइनेंशियल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पिछले तीन साल में कंपनी ने अपना लॉस डेफिनेटली कम किया, लेकिन लॉस काफ़ी ज़्यादा है। 2020 में कंपनी का लॉस था चौहत्तर हज़ार करोड़, जो कि कम कर कर कंपनी ने 2021 में चौवालीस हज़ार करोड़ किया। उसके बाद कंपनी ने 2022 में और अपना लॉस कम किया, लगभग अट्ठाईस हज़ार दो सौ छियालीस करोड़ का लॉस। तो अब डेफिनेटली धीरे धीरे कंपनी अपना लॉस कम करेगी। फाइनेंशियल क्वार्टर के लिए रिजल्ट की बात करूँ तो दोस्तों मार्च क्वार्टर में कंपनी का जो लॉस था वो साढ़े छः हज़ार करोड़ पर आया था। अगर इस बार साढ़े छः हज़ार करोड़ से कम लॉस कंपनी जनरेट करती है तो स्टॉक में डेफिनेटली अपसाइड बन सकती है। लेकिन अगर एक्सीड करती है साढ़े सात हज़ार, आठ हज़ार करोड़ का लॉस कंपनी अनाउंस करती है, देन डेफिनेटली जो हालात है वो काफ़ी ज़्यादा खराब हो सकते हैं स्टॉक के लिए। इसलिए डेफिनेटली कल का दिन एक डिसाइडर रहने वाला है। अगर कल के दिन रिजल्ट अच्छे आते हैं, डेफिनेटली मार्केट की क्लोजिंग के बाद ही आएंगे। अगर रिजल्ट अच्छे आते हैं तो डेफिनेटली स्टॉक आपको बड़ा मोमेंटम कर कर दिखा सकता है। एंड फाइनली अब दोस्तों स्टॉक के रेजिस्टेंसेस पर आ गए हैं और रेजिस्टेंस काफ़ी अच्छे आते हुए देखने को मिल रहे हैं स्टॉक के। नौ रुपये दो, दो पैसे, नौ रुपये तेईस पैसे, नौ रुपये सैंतीस पैसे। अगर इनको अगर राउंड ऑफ करके बताएं तो अब दोस्तों नौ रुपये पच्चीस पैसे, नौ रुपये चालीस पैसे के स्टॉक के रेजिस्टेंस आते हुए देखने को मिल रहे हैं। और अब काफ़ी अच्छा दिन समय चालू होता हुआ देखने को मिलेगा स्टॉक का, क्योंकि अब आठ रुपये के नीचे, नौ रुपये के नीचे स्टॉक नहीं ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा। डेफिनेटली अगर कल मार्केट्स में तेजी होती है, अगर नौ रुपये बीस पैसे पच्चीस पैसे के ऊपर स्टॉक की क्लोजिंग आ जाती है, देन डेफिनेटली आफ्टर रिजल्ट्स भी स्टॉक में आपको अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अगर रिजल्ट अच्छे आते हैं तो डेफिनेटली आने वाले एक महीने, एक हफ्ते के अंदर अंदर स्टॉक आपको दस रुपए का लेवल छूता हुआ देखने को मिलेगा। बट रिजल्ट खराब भी आएंगे तो मुझे लगता है कि अगर कल अच्छी क्लोजिंग आती है तो नौ रुपए के नीचे तो स्टॉक नहीं जाएगा। काफ़ी ज़्यादा करेक्शन हो चुका है। एंड अगर अपन फाइनेंशियल रिजल्ट्स की बात करें तो आज आपने देखा होगा विप्रो के, विप्रो के नतीजे आए थे पिछले दिन, लेकिन खराब नतीजे थे, लेकिन उसके बावजूद भी स्टॉक ने रिकवरी दिखाई। वैसी रिकवरी अब Vodafone Idea के स्टॉक में भी आपको देखने को मिल सकती है। अब अगर बात करें Vodafone Idea की मार्केट कैपिटल की, तो आप देख सकते हैं अट्ठाईस हज़ार नौ सौ करोड़ की कंपनी है। एंड पूरे सेक्टर में आज तेजी थी, भले ही छोटी सी तेजी थी, लेकिन आप देख सकते हैं भारती एयरटेल में भी तेजी, Vodafone Idea में भी तेजी एंड टी टी एम एल में भी तेजी। तो काफी अच्छा दिन रहा Vodafone Idea के शेयरहोल्डर्स के लिए। एंड आप फाइनली स्टॉक के चार्ट्स की अगर बात कर ले तो चार्ट्स पर आप देख सकते हैं आठ रुपए का बॉटम बन चुका है, दस रुपए का रेजिस्टेंस है एंड देन ग्यारह रुपये पचास पैसे का रेजिस्टेंस है। अब इसी रेंज में शेयर आने वाले एक से दो महीने घूम सकता है, इसलिए ये रेंज काफी इंपॉर्टेंट है, गौर से इसको सुनिएगा।
तो अगर अपन बात करें सपोर्ट की तो आठ रुपए का डेफिनेटली नो डाउट स्टॉक ने काफी अच्छा सपोर्ट बना लिया है, उसके नीचे स्टॉक नहीं फिसलने वाला है। एंड हाईयर साइड पर दस रुपए का एक, एक रेजिस्टेंस आएगा, उसके पहले अब आई थिंक सो स्टॉक में कोई ऐसा रेजिस्टेंस बचता नहीं है। एंड डेफिनेटली दोस्तों ये जो रेजिस्टेंस से क्लियर होते ही स्टॉक आपको एक रॉकेट की तरह बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। एंड आप देख सकते हैं एक से दो महीने तक स्टॉक कंसोलिडेशन में था। रेंज की मैं अगर बात करूं तो रेंज थी आठ रुपए से नौ रुपए, लगभग तीन बार दोस्तों स्टॉक ने नौ रुपए, पांच पैसे, नौ रुपए, दस पैसे का लेवल छुआ, फिर वापस रिकवर नीचे आया, फिर वापस ऊपर गया। अब अगर दोस्तों डेफिनेटली ऐसा होता है तो काफी ज्यादा फ्रस्ट्रेटिंग रहने वाला है ये शेयर होल्डर्स के लिए। बट डेफिनेटली अगर नौ रुपए बीस पैसे के ऊपर क्लोजिंग आ जाती है कल के दिन तो होप सो शेयर आपको आने वाले एक से दो हफ्तों के अंदर डेफिनेटली दस रुपए तक का टारगेट भी दिखा सकता है। इसलिए मेरी यही सलाह है कि इस स्टॉक को आप होल्ड करके रखिए, अभी बाइंग करने की तो मेरी सलाह नहीं होगी। अगर आठ रुपए के लेवल्स के करीब आता है स्टॉक तो डेफिनेटली आप बाइंग कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से। एंड जो ब्रेकआउट के लेवल से वो दोस्तों नौ रुपये बीस पैसे है, जैसा कि मैं आपको पहले बताता आया हूँ। एंड अपसाइड जो है वो डेफिनेटली दोस्तों दस रुपये, पर यहाँ पर आपको गौर करना होगा जो डिसाइडर है वो क्यू वन के रिजल्ट है। कंपनी अगर क्यू वन के रिजल्ट्स में कम लॉस आप कहते हैं कि जनरेट करती हुई देखने को मिलेगी। प्लस दोस्तों अभी कंपनी आपको फाइव जी स्पेक्ट्रम में भी जुड़ती हुई देखने को मिल रही है, फाइव जी spectrum auction के अंदर, तो काफी सारे पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स दोनों हैं। और अब जो रिजल्ट आएंगे वो काफी ज्यादा डिसाइडर रहने वाले हैं। अगर रिजल्ट्स में कंपनी का लॉस कम होता है, रेवेन्यू बढ़ता है, तो डेफिनेटली दोस्तों कंपनी आपको अच्छे खासे रिटर्न्स कमा कर दे सकती है शॉर्ट टर्म बेसिस पर। बट लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली सारा जो खेल है वो कंपनी के लॉस पर है। अगर कंपनी का लॉस कम होगा तो डेफिनेटली स्टॉक आपको लॉन्ग टर्म में भी अच्छा करता हुआ देखने को मिलेगा। अगर अपन देखें तो टॉप टू कंपनीज है रिलायंस एंड आप कह सकते हैं कि एयरटेल, ये दोनों ही कंपनीज आपको दोस्तों अच्छा कामकाज करती हुई देखने को मिल रही है, जो कंटिन्यूसली प्रॉफिट जनरेट करते हुए देखने को मिल रही है। रिलायंस का तो अलग अलग बिजनेस है इसके कारण भी है, बट डेफिनेटली जियो काफी अच्छा कामकाज कर रही है, एयरटेल भी काफी अच्छा कामकाज कर रही है। बट धीरे धीरे Vodafone Idea भी अगर ग्रोथ करेगा तो स्टॉक पर कंप्लीट इंपैक्ट जरूर पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ऐसे फॉर वीडियो, ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thank you for watching this video.